UK Health Care Visa के लिए कितनी Bank Statement चाहिए? UK Health Care Visa को प्रोसेस होने में कितना टाइम लगता है? UK Health Care Visa Application की फीस कितनी है? हेलो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत के साथ होंगे। इन तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। आप वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको पता चल सके कि कितनी Bank Statement होनी चाहिए, इस Visa को प्रोसेस होने में कितना टाइम लग सकता है और इस Visa की फीस कितनी है। Pakistan में धूम मची है UK Health Care Visa की। एजेंट और कंसल्टेंट लोगों से 25 से तीस हजार पाउंड लेके उनमें से 80% लोगों के Visa नहीं हो रहे, 20% ऐसे लोग हैं जिनके Visa हो जाते हैं। इन सवालों के अंदर ही आपको जवाब मिल जाएंगे कि इन Visa के ऊपर कितनी कॉस्ट भी आ सकती है और आपको Bank Statement कितनी चाहिए, क्यों एजेंट लोग इतना पैसा लेते हैं। साथ इस वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि किसी और का भी भला हो सके। जो लोग एजेंट और कंसल्टेंट को इतनी अमाउंट दे रहे हैं वो भी ये वीडियो देख के इन चीज़ों से बच सकें और ख़ुद से वो जॉब भी फाइंड करें और ख़ुद से वो Visa भी अप्लाई करें जिसके अंदर आपकी जो कॉस्ट होगी वो बहुत ही चीप होगी। वो मैं आगे जाके आपको बताऊंगा कि उसके ऊपर कितना खर्चा आ सकता है। जो पहला क्वेश्चन था, UK Health Care Visa के लिए कितनी Bank Statement होनी चाहिए। नॉर्मली जो UK गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट है वो 1270 पाउंड होने चाहिए आपके अकाउंट में 28 डेज पहले। इसका मतलब यह है कि जो 1270 पाउंड हैं वो इसलिए आपके अकाउंट में होने चाहिए और इसलिए आपको Bank Statement चाहिए ताकि जो फर्स्ट मंथ के आपके एक्सपेंस होंगे UK में जब आप आएंगे वो कवर होंगे, उसका और कोई मीनिंग्स नहीं है। Most of company first month के एक्सपेंस जो है वो खुद से पे कर देती हैं, then आपको Bank Statement की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर वो नहीं पे करती तो then आपको Bank Statement चाहिए जिसके अंदर 1270 पाउंड होने चाहिए 28 डेज पहले। यही इसकी रिक्वायरमेंट है और कोई Bank Statement आपको देने की ज़रूरत नहीं है। जो 1270 पाउंड है वो पर पर्सन है। Then आप खुद देख लें कि जितने भी पर्सन आप अप्लाई कर रहे हैं उस अमाउंट को आप ज़्यादा कर सकते हैं। नंबर टू पे क्वेश्चन था कि UK Health Care Visa को प्रोसेस होने में कितना टाइम लगता है। ये Visa बहुत ही फास्ट प्रोसेस होता है। उसका रीज़न ये है कि UK के अंदर बहुत ही ज़्यादा हेल्थ केयर की शॉर्टेज है। तो UK की गवर्नमेंट ये चाहती है कि जब भी कोई अप्लाई करे कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स के साथ उसका Visa जितना जल्दी हो सके प्रोसेस किया जाए। तो नॉर्मली इसको जो प्रोसेसिंग टाइम लगता है वो थ्री वीक्स लगते हैं। कुछ रीज़न की वजह से आपका प्रोसेस डिले में हो सकता है। तीन पॉइंट्स ऐसे हैं जिसकी वजह से आपका Visa डिले में जा सकता है। एक, जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपने दिए हैं अगर वो फेक हैं या सही नहीं है तो वो इमिग्रेशन उसको वेरीफाई करती है, तब भी आपका प्रोसेस जो है वो डिले में चला जाएगा। सेकंड, अगर कोई भी आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड हो तब भी आपका Visa प्रोसेस जो है वो डिले में चला जाएगा। नंबर थर्ड पे होगा, अगर Visa ऑफिसर को लगे कि आपसे इंटरव्यू लेना है then वो आपके लिए इंटरव्यू अरेंज करेंगे, इसलिए आपका Visa प्रोसेस जो है वो डिले में चला जाएगा। थ्री वीक्स के अंदर अंदर आपको रिस्पांस नहीं मिलेगा। लेकिन ये बहुत ही कम केस के अंदर होता है जब आपके पास रियल डॉक्यूमेंट्स हों और आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो, ना ही आपका प्रोसेस लेट होता है और ना ही वो इंटरव्यू लेते हैं। नंबर तीन पे क्वेश्चन था कि UK Health Care Visa के लिए कितनी फीस है। ये डिपेंड करता है कितने साल के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। मोस्टली दो ही ऑप्शन होते हैं, एक आप तीन साल के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर तीन साल से ज़्यादा अप्लाई कर रहे हैं। अगर आप तीन साल से ज़्यादा अप्लाई करते हैं तो उसकी Visa फीस जो है वो 479 पाउंड है। जो आपको कॉन्ट्रैक्ट मिलता है उसके मुताबिक ही आप अप्लाई करें। अगर आपको फाइव ईयर का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो देन आप फाइव ईयर के लिए ही अप्लाई करें। आप अपने पार्टनर और बच्चों के साथ अप्लाई कर रहे हैं तो देन आप देख लें कि जितने लोग भी अप्लाई कर रहे हैं उसके मुताबिक ही जो फीस जो है वो अप्लाई होगी। मुझे उम्मीद है कि इन तीन सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। अगर कोई भी क्वेश्चन हो इनके रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं वाया इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक। मैं ज़रूर आपको रिस्पांस करने की कोशिश करूंगा।